नमस्कार, VKBNews के खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। चिकित्सकों पर हमले की खबर अक्सर सुनी जा रही है। प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री अमित देशमुख इसे लेकर गंभीर है। यवतमाल के सरकारी मेडिकल कॉलेज परिसर में प्रशिक्षु डॉक्टर पर हुए हमले की निंदा करते हुए उन्होंने सुरक्षा मजबूत करने की बात कही है। तो तापमान में गिरावट के चलते प्रदेश में ठंड बढ़ने का अनुमान है। अगले 24 घंटों में पूर्व मध्य अरब सागर में दक्षिण महाराष्ट्र और गोवा के तटीय इलाकों में तेज हवाओं और बिजली की गड़गड़ाहट के साथ बरसात हो सकती है। उधर सरकार ने साफ कह दिया है कि डीएलएड की परीक्षा के लिए कर्फ्यू प्रभावित जिलों में भी अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्रों में जाने की अनुमति होगी। इस बीच प्रदेश के लोगों के लिए बुरी खबर है। उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने साफ कर दिया है कि आघाड़ी सरकार फिलहाल पेट्रोल और डीजल की कीमतों को घटाने के लिए वैट को कम नहीं करेगी। इसके अलावा नवाब मलिक ने दावा किया है कि महाराष्ट्र में दंगे भड़काने की साजिश थी, लेकिन पुलिस ने हालात नियंत्रित कर लिए। प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
यवतमाल के सरकारी मेडिकल कॉलेज परिसर में प्रशिक्षु डॉक्टर पर हुए हमले के बाद हुई मौत की घटना के मद्देनजर प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री अमित देशमुख ने राज्य के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज के परिसर में सुरक्षा तंत्र मजबूत करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज के अधिष्ठाता सुरक्षा को मजबूत करने के लिए उचित कदम उठाएं। देशमुख ने मंत्रालय में मेडिकल कॉलेजों के निर्माण के संबंध में समीक्षा बैठक की। देशमुख ने कहा कि सरकारी मेडिकल कॉलेज व अस्पताल में सीसीटीवी तथा सुरक्षा व्यवस्था और सख्त करने की आवश्यकता है। आए दिन अस्पतालों में मारपीट की घटनाएं सामने आती हैं, जो हमें शर्मसार करती हैं। चिकित्सक जी जान से हमारी सेवा करते हैं, पर आखिर में वो भी इंसान हैं। उन्होंने कहा कि मेडिकल कॉलेज के अधिष्ठाता विद्यार्थियों की सुरक्षा को प्राथमिकता दें। मेडिकल कॉलेज में और छात्रावास में जाने के लिए अलग-अलग मार्ग होना चाहिए, जिससे मेडिकल कॉलेज परिसर में बाहर से आने वाली भीड़ पर नजर रखी जा सके। देशमुख ने कहा कि राज्य में नए सरकारी मेडिकल कॉलेज के लिए आवश्यक पदों के सृजन की रिपोर्ट 15 दिनों के भीतर सौंपी जाए। तापमान में गिरावट के चलते प्रदेश में ठंड बढ़ने का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों में पूर्व मध्य अरब सागर में दक्षिण महाराष्ट्र और गोवा के तटीय इलाकों में कम दबाव का क्षेत्र बन सकता है, जिसके चलते तेज हवाओं और बिजली की गड़गड़ाहट के साथ बरसात हो सकती है। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का अनुमान है।
मौसम विभाग ने अनुमान जताया कि 16 से 19 नवंबर के बीच कोंकण, मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा के कई इलाकों में बरसात होगी। इसे देखते हुए सोमवार को राज्य के तेरह जिलों के लिए येलो अलर्ट की चेतावनी जारी की गई है। इसमें बीड़, लातूर, नांदेड़, अहमदनगर, उस्मानाबाद, सोलापुर, कोल्हापुर, सांगली, सातारा, सिंधुदुर्ग, रत्नागिरी, रायगढ़ और पुणे जिले शामिल हैं। इसके अलावा परभणी और हिंगोली जिलों के कुछ इलाकों में भी बरसात का अनुमान है। हालांकि विदर्भ में मौसम सामान्य बना रहने का अनुमान है। जानकारों की राय में स्थिति के चलते किसानों को दिक्कतें हो सकती हैं, क्योंकि उनकी खरीफ फसल अभी खेतों में है और अब उनकी कटने की तैयारी है। इसके अलावा मौसम के बदले कलेवर की मार लोगों पर बीमारियों के रूप में भी हो सकती है। मौसमी बीमारियों में बढ़ोतरी हो सकती है। महाराष्ट्र राज्य परीक्षा परिषद की तरफ से 16 से 25 नवंबर के बीच आयोजित डीएलएड की परीक्षा के लिए कर्फ्यू प्रभावित जिलों में भी अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्रों में जाने के लिए अनुमति होगी। महाराष्ट्र सरकार की ओर से राज्य परीक्षा परिषद ने डीएलएड परीक्षा का आयोजन किया। यह परीक्षा राज्य के सभी जिलों के अट्ठासी परीक्षा केंद्रों पर होगी। इस परीक्षा के लिए बत्तीस हजार आठ सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र वितरित किए गए हैं। राज्य परीक्षा परिषद के अध्यक्ष दत्तात्रेय जगताप ने सभी जिलाधिकारियों, पुलिस आयुक्तों और पुलिस अधीक्षकों को पत्र लिखकर डीएलएड अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र तक पहुंचाने के लिए आवाजाही की अनुमति देने के लिए पत्र लिखा। उन्होंने कहा कि राज्य के कुछ जिलों में कर्फ्यू लागू है, लेकिन राज्य परीक्षा परिषद की डीएलएड परीक्षा पूर्व नियोजित तिथि के अनुसार होगी। इसीलिए जिन जिलों में कर्फ्यू लागू है, ऐसे जिलों में सभी अभ्यर्थियों को परीक्षा का प्रवेश पत्र देखकर उन्हें परीक्षा केंद्रों तक जाने की अनुमति दी जाए। इसके अलावा परीक्षा से संबंधित अधिकारियों और कर्मचारियों को भी आवागमन की अनुमति दी जाए। प्रदेश के लोगों के लिए बुरी खबर है। महंगाई में तड़का लगा रहे पेट्रोल डीजल के भाव में कमी के आसार नहीं है। उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने यह स्पष्ट कर दिया है कि प्रदेश की महाविकास आघाड़ी सरकार फिलहाल पेट्रोल और डीजल की कीमतों को घटाने के लिए वैट को कम नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि जीएसटी लागू होने के बाद प्रदेश के पास आय का कोई बड़ा स्रोत नहीं है। राज्य सरकार फिलहाल दूसरे प्रदेशों में पेट्रोल और डीजल पर वैट कम करने के फैसले की जानकारी हासिल कर रही है। इसके बाद अध्ययन किया जाएगा कि राज्य में यदि वैट को कम किया गया तो सरकार को राजस्व का कितना नुकसान होगा। इसके बाद ही कोई फैसला लिया जाएगा। हमारी भूमिका लोगों को राहत देने की है, लेकिन सरकार को राजस्व की आवश्यकता है। केंद्र सरकार को कम से कम नोट छापने का अधिकार है, पर राज्य सरकार को नोट छापने का अधिकार भी नहीं। महाराष्ट्र में विपक्षी दल भाजपा सरकार को मुश्किल में डालने के लिए वैट कम करने की मांग कर रही है। इसके पहले केंद्र सरकार के पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी कम करने के बाद भी प्रदेश भाजपा ने राज्य सरकार से ईंधन पर लागू वैट को कम करने की मांग की थी।
गौरतलब है कि केंद्र और प्रदेश सरकारों का कामकाज टैक्स से मिली राशि से होता है। मंत्री नवाब मलिक ने दावा किया कि महाराष्ट्र में दंगे भड़काने की साजिश थी, लेकिन पुलिस ने हालात नियंत्रित कर लिए। राज्य की जनता ने भी संयम से काम लिया, इसीलिए राज्य के दूसरे इलाकों में दंगे नहीं हुए और अमरावती को छोड़कर सभी जगह शांति रही। उनका दावा है कि बंद की आड़ में भारतीय जनता पार्टी ने सुनियोजित तरीके से दंगे भड़काए। इसके लिए पैसे मुंबई से भेजे गए, जो विधायक के जरिए लोगों में बांटे गए। भाजपा के पूर्व मंत्री अनिल बोंडे और पार्टी के दूसरे नेताओं ने दो तारीख की रात को दंगे की साजिश रची। कुछ नौजवानों को पैसे और शराब बांटकर अमरावती शहर में दंगे करवाने का प्रयास किया गया। पत्थरबाजी हुई, दुकानों को आग लगाई गई। मलिक ने मीडिया के सामने भाजपा विधायक आशीष शेलार की रजा अकादमी के पदाधिकारियों के साथ मुलाकात की एक तस्वीर भी जारी की। अब शेलार ने मलिक पर झूठी राजनीति करने का आरोप लगाया है। शेलार ने कहा कि जिस फोटो का हवाला दिया जा रहा है वह 2016-17 में इस्माइल जिमखाना में हुई मुलाकात के दौरान की है। इस बीच भाजपा प्रदेशाध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि पार्टी की मंगलवार को होने वाले राज्य कार्यकारिणी की बैठक में रजा अकादमी पर पाबंदी का प्रस्ताव लाएगी। इसके अलावा पार्टी रजा अकादमी की जांच के लिए एसआईटी के गठन की भी मांग करेगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को आज एक और अहम सौगात देने जा रहे हैं। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन होने के साथ ही चीन को खास संदेश मिलेगा, क्योंकि इस एक्सप्रेसवे का उपयोग आपात स्थिति में लड़ाकू विमानों के लिए रनवे के रूप में किया जा सकेगा और यहाँ से चीन की सीमा महज 600 किलोमीटर के दायरे में है। इस बीच देश को जल्द पहला गे अर्थात समलैंगिक जज मिलने के आसार बढ़ गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने सीनियर वकील सौरभ कृपाल को दिल्ली हाई कोर्ट का जज बनाने की सिफारिश की है। तो दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के रिश्तेदारों के लिए बुरी खबर है। बिहार के जुमई में आज सुबह सुबह सड़क हादसे में छह लोगों की मौत हो गई है। इनमें से पांच सुशांत सिंह के रिश्तेदार थे। उधर भारतीय क्रिकेटर हार्दिक पांड्या ने कस्टम विभाग द्वारा दो महंगी घड़ियां जब्त करने की खबरों को अफवाह बताते हुए कहा है कि घड़ियां जब्त नहीं की गई है, बल्कि वो खुद उनके पास गए थे ताकि कस्टम ड्यूटी दे सके। इसके अलावा अच्छी खबर यह है कि रेलवे जनरल कोच को एसी कंपार्टमेंट में बदलने की तैयारी में है। अगर सब कुछ सही रहा तो यात्रियों को कम पैसे में ही एसी कोच में सफर का आनंद मिल सकता है। देश की इन पांच बड़ी और ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 16 नवंबर को उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में इंडियन एयरफोर्स के ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट सुपर हरक्यूलिस से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर उतरेंगे। निर्धारित योजना के अनुसार वे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करेंगे, मगर इसके पहले एक ट्विस्ट हुआ है। समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री के हाथों उद्घाटन से पहले ही पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर मंगलवार को ही फीता काट दिया। पार्टी मुखिया अखिलेश यादव ने ट्विटर पर तस्वीरें शेयर करते हुए इस बात की जानकारी दी।
सुल्तानपुर में साइकिल लेकर पहुँचे सपा कार्यकर्ताओं ने सांकेतिक उद्घाटन किया। अखिलेश ने तस्वीरों के साथ लिखा, फीता आया लखनऊ से और नई दिल्ली से कैंची आई। सपा के काम का श्रेय लेने को मची है खिंचम खिंचाई। सपाइयों के इस कदम को लेकर भाजपाइयों में रोष है, क्योंकि वह उद्घाटन को लेकर विशेष तैयारी की जा रही है। 341 किलोमीटर लंबा ये एक्सप्रेसवे लखनऊ से होते हुए बाराबंकी, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, अमेठी, सुल्तानपुर, आजमगढ़, महू और गाजीपुर से होकर गुजरेगा। प्रधानमंत्री मोदी वायुसेना के विमान हरक्यूलिस से एक्सप्रेसवे पर लैंड करेंगे। इसके साथ ही 45 मिनट का एयर शो भी होगा, जिसमें वायुसेना के विमान क्षेत्रीय प्रदर्शन करते दिखेंगे। वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चीन के साथ जारी तनाव के बीच इसे भारत की तैयारियों के रूप में देखा जा रहा है।
देश को जल्द ही पहला गे अर्थात समलैंगिक जज मिल सकता है। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने सीनियर वकील सौरभ कृपाल को दिल्ली हाई कोर्ट का जज बनाने की सिफारिश की। चीफ जस्टिस एनवी रमना की अध्यक्षता वाले कॉलेजियम की 11 नवंबर की बैठक में यह सिफारिश की गई। देश में यह पहली बार हुआ है जब खुले तौर पर खुद को समलैंगिक स्वीकार करने वाले न्यायिक क्षेत्र के व्यक्ति को जज बनाने की सुप्रीम कोर्ट ने सिफारिश की। अक्टूबर 2017 में दिल्ली हाई कोर्ट कॉलेजियम में सर्वसम्मति से जज के लिए उनके नाम की सिफारिश की थी। इसके बाद से सुप्रीम कोर्ट चार बार उनकी सिफारिश का फैसला टाल चुका था। आखिरी बार अगस्त 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सिफारिश का फैसला टाल दिया था। इस साल मार्च में तत्कालीन चीफ जस्टिस एस ए बोबड़े ने केंद्र से कृपाल को हाई कोर्ट का जज बनाने के बारे में रुख जानना चाहा था, लेकिन केंद्र ने एक बार फिर से इस पर आपत्ति जाहिर की थी। केंद्र ने कृपाल के विदेशी पुरुष साथी को लेकर चिंता जताई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 20 साल से कृपाल के partner human rights activist Nicholas German Bachmann हैं और स्विट्जरलैंड के रहने वाले हैं। इसीलिए केंद्र को राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ी चिंताएँ हैं। सौरभ कृपाल सीनियर वकील और पूर्व चीफ जस्टिस बी एन कृपाल के बेटे हैं। वो सुप्रीम कोर्ट में करीब 20 साल प्रैक्टिस कर चुके हैं।
बिहार के जुमई में सुबह सुबह हुए एक बड़े सड़क हादसे में छह लोगों की मौत हो गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मरने वाले छह लोगों में से पाँच लोग दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के रिश्तेदार थे। बताया जा रहा है कि ये सभी लोग पटना से एक दाह संस्कार में शामिल होने के बाद घर लौट रहे थे। इसी दौरान ट्रक और कार में भिड़ंत हो गई और छह लोगों की मौत हो गई। इस हादसे में चार लोग गंभीर रूप से घायल भी हुए हैं। मिली जानकारी के मुताबिक सुशांत के जिन पाँच रिश्तेदारों की सड़क हादसे में मौत हुई है, उसमें हरियाणा में एडीजीपी ओपी सिंह के बहनोई, दो भांजे और दो अन्य रिश्तेदार बताए जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक ये हादसा सुबह छह बजे के करीब हलसी थाना क्षेत्र में सिकंदरा शेखपुर मुख्य मार्ग पर स्थित पिपरा गाँव के पास हादसा हुआ। जुमई के खैरा प्रखंड के नौडीहा के कुछ लोग एक दाह संस्कार के लिए पटना गए हुए थे। वापसी के वक्त पिपरा गाँव के पास उनकी कार एक ट्रक से टकरा गई। दोनों वाहनों की टक्कर आमने सामने हुई। भिड़ंत इतनी जोरदार थी कि छह लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस का कहना है कि मृतकों व घायलों की पहचान कर परिजनों को सूचना दे दी गई है।
खबरें आई थी कि कस्टम विभाग ने दुबई से भारत लौट रहे भारतीय क्रिकेटर हार्दिक पांड्या की दो महँगी घड़ियाँ जब्त कर ली है। पूछताछ में हार्दिक संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए थे और उनके पास बिल भी नहीं था। इन घड़ियों की कीमत पाँच करोड़ बताई गई थी। हार्दिक पांड्या ने घड़ी जब्त होने की खबरों की अफवाह बताते हुए अब हकीकत सबके सामने रखी है। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट कर बताया कि कस्टम विभाग ने उनकी घड़ियाँ जब्त नहीं की थी, बल्कि वो खुद उनके पास गए थे ताकि कस्टम ड्यूटी दे सके। हार्दिक पांड्या ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पूरे मामले की जानकारी देते हुए कहा कि 15 नवंबर को दुबई से लौटने के बाद वो खुद कस्टम विभाग के अधिकारियों के पास गए थे और उन्हें उन सभी चीज़ों के बारे में बताया जो उन्होंने दुबई में खरीदी थी, ताकि वो कस्टम ड्यूटी भर सके। अधिकारियों के कहने पर उन्होंने खरीद से संबंधित सभी कागजात भी जमा कर दिए और घड़ी के साथ बाकी चीज़ों की कीमत और उनकी कस्टम ड्यूटी का आकलन हो रहा है। इस घटना को लेकर गलत खबरें चल रही है, इसलिए वो सब कुछ साफ करना चाहते थे। हार्दिक ने यह भी बताया कि घड़ी की कीमत लगभग डेढ़ करोड़ है और बहुत सारी घड़ी नहीं जब्त की गई है। मेरे ऊपर लगाए जा रहे सभी आरोप गलत है। ट्रेनों के जनरल कोच में सफर करने वाले यात्रियों के लिए एक राहत भरी खबर है। अगर सब कुछ सही रहा तो यात्रियों को कम पैसे में ही एसी कोच में सफर का आनंद मिल सकता है, क्योंकि रेलवे जनरल कोच को एसी कंपार्टमेंट में बदलने की तैयारी में है। रेलवे लंबी दूरी की ट्रेनों में जनरल कोच यानी सामान्य डिब्बों को एसी डिब्बों में बदलने का विकल्प तलाश रही है, ताकि उन यात्रियों को आरामदायक सफर प्रदान की जा सके जो अधिक किराया देने में सक्षम नहीं है। इन एसी डिब्बों में 100 से 120 यात्रियों को बैठने की व्यवस्था होगी और आम लोग इन डब्बों में यात्रा कर सकते हैं, इसलिए किराया काफी कम होगा। ये डिब्बे पूरी तरह से आरक्षित होंगे और इनमें स्वतः बंद होने वाले दरवाजे होंगे। रेल मंत्रालय में इस योजना पर मंथन सत्र शुरू हो गया है। पहले एसी जनरल क्लास के कोच का निर्माण पंजाब के कपूरथला में रेलवे कोच फैक्ट्री में किए जाने की संभावना है। अधिकारियों ने कहा कि अगर आम यात्रियों को किफायती किराए पर एसी कोच में आराम से सवारी मिल सके तो ये रेलवे की प्राथमिकता होनी चाहिए। रेलवे ने एक ऑल एसी इकोनॉमी ट्रेन की पहली सेवा भी शुरू की है। अगर रेलवे की योजना सफल होती है तो आम आदमी को कम पैसे में ही एसी का आनंद मिल सकता है। दो साल पहले की एक घटना के कारण ऑस्ट्रेलिया और कतर में ठन सकती है। दरअसल ऑस्ट्रेलिया की उन महिलाओं ने कतर पर मुकदमा करने का फैसला किया है जिन्हें पिछले साल एयरपोर्ट पर कपड़े उतारकर तलाशी लेने को विवश किया गया था। इस बीच भारत सरकार ने इस्लामी उपदेशक जाकिर नाइक के नेतृत्व वाले इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर लगाए गए प्रतिबंध को और पाँच साल के लिए बढ़ा दिया है। तो रूस ने एक मिसाइल का परीक्षण कर अपने ही एक उपग्रह को ध्वस्त कर दिया है। इस परीक्षण पर आरोप लगाते हुए अमेरिका ने कहा है कि ऐसा करके रूस ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंतरिक्ष यात्रियों की जान को खतरे में डाल दिया है। उधर आईएसआई चीफ की नियुक्ति को लेकर आर्मी चीफ बाजवा के साथ जारी तकरार के बीच इमरान खान को एक और बड़ा झटका लगा है। पीएमएलक्यू ने इमरान खान की पार्टी से अलग होने का फैसला किया है। इसके अलावा बड़ी जानकारी ये भी है कि चीन अब दुनिया का सबसे बड़ा धन कुबेर है। पिछले दो दशकों के दौरान संपत्ति के मामले में अमेरिका को पछाड़कर चीन पहले नंबर पर आ गया है। दुनिया भर की इन पाँच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
ऑस्ट्रेलिया की उन महिलाओं ने कतर पर मुकदमा करने का फैसला किया जिन्हें पिछले साल एयरपोर्ट पर कपड़े उतारकर तलाशी देने को विवश किया गया था।
वाकया पिछले साल का है, जब अक्टूबर में दोहा के हमाद एयरपोर्ट पर अधिकारियों ने कुछ ऑस्ट्रेलियाई महिलाओं के कपड़े उतार कर तलाशी ली थी। अधिकारियों का कहना था कि वो एक ऐसी महिला की तलाश कर रहे थे जिसने कुछ देर पहले बच्चे को जन्म दिया था। दरअसल दोहा हवाई अड्डे पर अधिकारियों को एक कूड़ेदान में तुरंत जन्मा बच्चा मिला था। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया जा रहे एक विमान में सवार कई महिलाओं को उतार लिया गया और उनकी तलाशी ली गई। महिलाओं ने उस अनुभव को सरकार द्वारा अधिकृत यौन हमला बताया। हालाँकि कतर ने बाद में इस घटना के लिए माफी मांगी थी और एक अधिकारी को जेल की सजा भी सुनाई, लेकिन महिलाओं का कहना है कि उनके मामले को तब तक नजरअंदाज किया जा रहा है। महिलाओं ने बताया था कि कुल तेरह महिलाओं को विमान से उतारा गया था, जिनमें से सात को एंबुलेंस में ले जाया गया, जहाँ उनके कपड़े उतरवाए गए और नर्सों ने उनकी जांच की। वह बहुत यातनापूर्ण अनुभव था जिससे गुजरने में उन्हें तकलीफ हो रही है। इन महिलाओं का कहना है कि उन्होंने तलाशी के लिए सहमति नहीं दी थी और इसके लिए उन्हें कोई सफाई भी नहीं दी गई। सिडनी स्थित मार्की लॉयर्स में काम करने वाले वकील डेमियन स्टेटजर ने बताया कि महिलाओं को मुआवजा मिलना चाहिए। भारत सरकार ने इस्लामी उपदेशक जाकिर नाइक के नेतृत्व वाले इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर लगाए गए प्रतिबंध को पाँच साल के लिए बढ़ा दिया है। नाइक फिलहाल में मलेशिया में रह रहा है। आरोप है कि संगठन आईआरएफ उन गतिविधियों में शामिल हैं जो भारत की सुरक्षा के लिए हानिकारक है और जिनमें शांति और सांप्रदायिक सद्भाव को बिगाड़ने तथा देश के धर्मनिरपेक्ष ताने बाने को बिगाड़ने की क्षमता है। नाइक द्वारा दिए गए बयान और भाषण आपत्तिजनक और विध्वंसक है तथा उन्हें माध्यम से वह धार्मिक समूहों के बीच दुश्मनी और नफरत को बढ़ावा दे रहा है। नाइक भारत और विदेशों में खास धर्म के युवाओं को आतंकवादी कृत्य करने के लिए प्रेरित कर रहा है। नाइक अंतर्राष्ट्रीय उपग्रह टीवी नेटवर्क, इंटरनेट, प्रिंट और सोशल मीडिया के माध्यम से दुनिया भर में लाखों लोगों के लिए कट्टरपंथी बयान और भाषण देता है। गृह मंत्रालय ने कहा कि इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए उसने यूपीए के तहत आईआरएफ पर लगाए गए प्रतिबंध को और पाँच साल के लिए बढ़ाने का फैसला किया है। बता दें कि आईआरएफ को पहली बार 17 नवंबर 2016 को केंद्र सरकार द्वारा गैरकानूनी गतिविधियां रोकथाम कानून उन्नीस सौ सड़सठ के तहत एक गैरकानूनी संगठन घोषित किया गया था। रूस ने एक मिसाइल का परीक्षण कर अपने ही एक उपग्रह को ध्वस्त कर दिया, लेकिन इस परीक्षण ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंतरिक्ष यात्रियों की जान को खतरे में डाल दिया। इस घटना के लिए अमेरिका ने रूस के एक मिसाइल टेस्ट को जिम्मेदार ठहराते हुए उसकी आलोचना की है। अमेरिका ने कहा कि रूस ने खतरनाक और गैर जिम्मेदार मिसाइल परीक्षण कर अपने ही एक उपग्रह को ध्वस्त कर दिया, लेकिन इसके मलबे ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र को खतरा पैदा कर दिया। अमेरिका को इस परीक्षण के बारे में पहले से नहीं बताया गया था और इस पर प्रतिक्रिया के लिए वह अपने सहयोगियों से बातचीत करेगा, क्योंकि इससे अंतरिक्ष में मार कर सकने वाले हथियारों की होड़ को बढ़ावा मिल सकता है। बता दें कि इस परीक्षण में मलबे ने 1500 से ज्यादा बड़े टुकड़े और हजारों छोटे-छोटे टुकड़े पैदा हुए थे। गौरतलब है कि आईएसएस पर इस वक्त चार अमेरिकी, एक जर्मन और दो रूसी अंतरिक्ष यात्री काम कर रहे हैं, जिन्हें मलबे के कारण अपने वापसी वाहनों में शरण लेनी पड़ी। यह एक आपातकालीन व्यवस्था है जिसमें अंतरिक्ष यात्री किसी तरह का खतरा होने पर उन वाहनों में चले जाते हैं जिनके जरिए उन्हें पृथ्वी पर लौटाया जा सके। पिछले कुछ समय से पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान लगातार कमजोर पड़ रहे हैं। कमजोर अर्थव्यवस्था, बढ़ते कर्ज और महंगाई के चलते उनके नेतृत्व पर सवाल उठे हैं। 20 नवंबर को लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम आईएसआई के डीजी का पद संभालने जा रहे हैं। इसी को लेकर इमरान खान और आर्मी चीफ बाजवा के बीच तकरार है। एक ओर जहां बाजवा नदीम अंजुम को आईएसआई प्रमुख बनाना चाहते हैं, जबकि प्रधानमंत्री इमरान खान चाहते हैं कि वर्तमान आईएसआई मुखिया लेफ्टिनेंट जनरल फैज हामिद अपने पद पर बने रहें। नदीम अंजुम को chief of army staff Qamar Javed Bajwa का करीबी बताया जाता है, लेकिन वह इमरान खान की पसंद नहीं है। आईएसआई चीफ की नियुक्ति को लेकर आर्मी चीफ बाजवा संग जारी तकरार के बीच इमरान खान को एक बड़ा झटका लगा है। पीएमएलक्यू ने इमरान खान की पार्टी से अलग होने का फैसला किया। पीएमएलक्यू नेताओं ने पेट्रोलियम उत्पादों और ऊर्जा शुल्क की कीमतों में अभूतपूर्व वृद्धि के साथ-साथ स्थानीय मुद्रा के मूल्यह्रास पर चिंता व्यक्त की। उन्होंने देश में अपराधों और उच्च स्तर की बेरोजगारी पर लगाम लगाने में विफल रहने के लिए पीटीआई सरकार की भी आलोचना की। पिछले दो दशकों के दौरान संपत्ति के मामलों में अमेरिका को पछाड़कर चीन पहले नंबर पर आ गया है। इस अवधि में दुनिया की संपत्ति तीन गुनी हो गई है और खास बात यह है कि दुनिया की इस कुल संपत्ति में चीन की हिस्सेदारी एक तिहाई है। दुनिया की कुल संपत्ति साल 2000 में एक सौ छप्पन खरब डॉलर थी, जिससे अगले 20 साल में यानी 2020 में बढ़कर 514 खरब डॉलर हो गई। वैश्विक कुल संपत्ति का अड़सठ फीसदी हिस्सा अंचल संपत्ति के रूप में मौजूद है, जबकि बाकी की संपत्ति में बेबुनियादी ढांचा, मशीनरी और उपकरण जैसी चीजें शामिल हैं। इसके अलावा बहुत कम हिस्सा बौद्धिक संपदा और पेटेंट के रूप में मौजूद है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2000 में चीन की कुल संपत्ति केवल सात खरब डॉलर थी, जो 2020 में बहुत तेजी से बढ़कर 120 खरब डॉलर हो गई। खास बात यह है कि साल 2000 से एक वर्ष पहले ही चीन को विश्व व्यापार संगठन में प्रवेश मिला था। यह दर्शाता है कि चीन की अर्थव्यवस्था ने तब से कितनी तेज वृद्धि की है। दूसरी तरफ साल 2000 में अमेरिका संपत्ति 90 खरब डॉलर थी। रिपोर्ट का कहना है कि यहाँ प्रॉपर्टी के दामों में बहुत ज़्यादा वृद्धि न होने से अमेरिकी की संपत्ति चीन के मुकाबले कम रही और वह अपना नंबर एक का स्थान गंवा बैठा।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।